गटबंदन बिहार को लूटने वाला गटबंदन और सुभाविक है तेजश्री आदव जी को इसलिए लगता होगा कि उनका भस्ता चार और अच्छे से चल रहा है देखे वो राजत के लोगों को हिम्मत नहीं रहा है नितिश कुमार जी के सामने बोल सकता है को राजत का नि गया था कि महागटबंदन में सब कुछ ठीक है साथी उन्होंने यह भी कहा कि वो लोग सोचे जो लोग इधर से उधर गए हैं यानि कि उनका कहना है कि जो लोग महागटबंदन से निकलके बीज़पी में गए हैं वो लोग सोचे अब इस पर जो है बिहार प्रदेश अध गटबंदन महागटबंदन विहार को लूटने वाला गटबंदन और सवाभी के देजस्री आदब जी को इसलिए लगता होगा उनका भस्ताचार और अच्छे से चल रहा तो आज बिहार में किस तरह के गटबंदन का स्क्या सुरूप है यह बिहार की जनता जान रही है वि पल्टी मारने वाली सरकार है जो पल्टी मारने से आदी हो चुके हैं नितिश कुमार जी रोज पल्टी मारने वाले ही लोगों तो आपने बिहार बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष समडाठ चौधरी को सुना जनकाग कहना है कि जाहिर से बात है तेश्वी आदो क्यों न कहें कि महागट बंदन में सब कुछ ठीक है क्योंकि ये गट बंदन जो है वो लूटने की गट बंदन है और स्वभाविक है तेश्वी आदो अपने ब्रस्ट अचार को बढ़ावा दे रहे हैं ऐसा समराठ चौधरी का कहना है जैसा कि आपने वीड तेश्वी आदो को कहा है कि उनका ब्रस्ट अचार जो है इस महागट बंधन में अच्छे से चल रहा है और सांति उन्होंने कहा है कि ये महागट बंधन जो है वो लूट गट बंदन है यहां पे लोग लूट रहा है बिहार को आपने सुना है समराठ चौधरी को किस नजर आए हैं देखिए इन दिनों काफी जादा चर्चाएं तीज हैं कि महागट बंधन में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है लेकिन तेश्वी आदो और नितिश कुमार लगातार यह कहते हुए नजर आते हैं कि सब कुछ ठीक है कोई दिक्कत नहीं है लेकिन राजनितिक स सौधरी का बयान आया है जैसा कि आपने वीडियो में भी देखा होगा कि किस तरीके से वो कहते हुए नजर आए हैं कि सौभाविक है क्यों नहीं ठीक बोलेंगे महागट बंधन में क्योंकि इन लोगों का ब्रस्राचार जो चल रहा है उसमें तो फिलाल के लिए खबर में कि नहीं साथ चानल को सब्सक्राइब करें फेस्बूक पेज को लाइक करें वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद